नमस्कार दोस्तों, आईए देखते हैं कि कैसे पता चले हमें है कि हमारे CRM पोर्टल में कितनी कम्प्लेने इन्वर्ड में पैंडिंग है तो दोस्तों आप देख सकते हैं स्क्रीन पर CRP है और ECP है ECP में हम generally post menu का काम करते हैं या बाकी चीज़े का काम करते हैं ठीक है लेकिन हम जो कम्प्लेन देखते हैं, वो देखते हैं CRP में तो दोस्तों अंत तक बने रहे हैं सबसे आशान और easiest way आपको बताया जाएगा वीडियो अच्छा लगे तो जरूर बताइएगा सबसे पहले आप इसमें CRP पे क्लिक करने के बाद आपको जैसे सैप में लॉगिन करने का option होता है वो आप option आएगा आपके पास आप लॉगिन करेंगे यहां तक किसी भी प्रकार की कोई दिक्कत की चीज़ नहीं है दोस्तों आपको वीडियो जो है अंत तक देखने पे यह पता चल जाएगा कि किस तरीके से आप आपनी pending complaints को देख सकते हैं और उसका निस्तारन जो है उसका link मैंने अपने description box में दे दिया है आप उसका निस्तारन की विधी भी देख सकते हैं दोस्तों हमारे चैनल को subscribe कर लीजिए और आएए देखते हैं कि आगे किस तरीके से होगा यह solution तो फिलाल हमने login कर लिया है login करता ही सबसे पहले जो start the web link URL है उसपे click करेंगे यहां allow के button को हम दबाएंगे दोस्तों जब हम allow कर देंगे तो फिर से एक sapnet waiver जो है यह हमारे सामने खुल जाएगा इसमें फिर से हमें user ID और password अपना फिल करना है जो भी हमें मिला हुआ है दोस्तों और इसकी power जो है वो हमारे divisional office से मिलती है दोस्तों तो हमारे admin से जब हमें power मिली रहोगी तब हम इसमें अपना password डाके login करेंगे और सीधा login होके यह screen खुलेगा इस screen में आप दोस्तों देख सकते हैं आपके पास variety variety प्रकार की चीज़े लिखी है posting date, business partner, legacy complaint ID, article tracking ID, pending with, CRM complaint ID और status तो दोस्तों आप देख सकते हैं उपर आपका जो facility ID दिया हुआ है उसको आपने copy कर लिया आप control C से copy कर सकते हैं और copy करने के बाद उसे हम pending with में क्लिक करके उसे control भी करके paste कर देंगे तो आपने सीधा जो है आपको अलग से note करने की जोड़त नहीं है उपर हमें मिल गया था वो हमने जो है यहाँ पर डालके सीधा search पर क्लिक करना है और search पर क्लिक करते ही दोस्तों आजाएंगे आपके कितने complaint pending है आप देख सकते हैं आपके यहाँ पर दो complaint फिलाल पैंडिंग दिखा रहे हैं तो यह है तरीका अपनी pending complaint देखने का दोस्तों तो हमारे यह method जो है आपको कैसा लगा आप जरूर बताइए like and subscribe जय हिंद और ब दोस्तों